आप भी इस बात से सहमत होंगे कि अगर हम में से भी किसी को ये मौका मिले कि हम अपने राष्ट्रीय ध्वज को देश की संसद पर फहराने का मौका प्राप्त कर सकें और उसकी छत्र छाया में मात्र खड़े हो सके, तो ये हर भारतवासी के लिए गर्व का विषय होगा। उस गर्व की अनुभूति कांग्रेस पार्टी क्यों नहीं करती, इसका जवाब गांधी खानदान के पास है, मेरे पास नहीं।
अनंतनाग की आतंकी मुठभेड़ में सेना के दो सैनिक शहीद हुए, साथ ही jammu kashmir के एक अधिकारी की भी शहादत हुई। जो सेना के शहीद के परिवार कह रहे हैं वो सुन लीजिएगा तो कलेजा कांप जाएगा। मेजर आशीष की मां, जिनके आंसू सूख चुके हैं, उनका कहना है कि उन्होंने तो बेटे को पाल पोस कर इस देश को समर्पित कर दिया था, सौंप दिया था, उसने कुर्बानी दे दी। लेकिन वो आगे कहती हैं कि अगर सरकार ने बुलेट प्रूफ जैकेट दिए होते तो आज सिर्फ मेजर आशीष ही नहीं, बहुत से और बेटे बच जाते। मेजर आशीष अपनी ढाई साल की बेटी के पास कभी नहीं पहुंचे। jammu kashmir के अधिकारी हुमायूं भट्ट अपने उनतीस दिन के बच्चे का दोबारा से मुंह नहीं देख पाएंगे। जब उनके पिता ने उनको सल्यूट करके विदाई दी तो हर आंख नम थी। लेकिन ऐसे में देश का मुखिया, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहां थे और क्या कर रहे थे? नरेंद्र मोदी भाजपा के हेडक्वार्टर में जी ट्वेंटी का जश्न मना रहे थे और उसके बाद वो मध्य प्रदेश में प्रचार कर रहे थे।
जयंती की मैं प्रदेश और राष्ट्र के सभी नागरिकों को हार्दिक शुभकामनाएं देती हूँ। ये हमारा अहोभाग्य है कि आज ही के दिन प्रभु की इच्छा से विश्वकर्मा जयंती के साथ साथ हम देश के यशस्वी प्रधान सेवक का जन्मदिन भी मना रहे हैं। अक्सर ये देखा गया है समाज में कि व्यक्ति अपने जन्मदिन पर अपने लिए उपहार की कामना करता है, लेकिन भारत के प्रधान सेवक ने उपहार की कामना की तो विश्वकर्मा समुदाय के लिए। अठारह परंपरागत व्यवसाय हमारे देश के, आज उनके लिए विश्वकर्मा योजना प्रधानमंत्री मोदी ने लागू की। तेरह हजार करोड़ की लागत से देश भर में बुनकर, हस्तशिल्प से जड़े जुड़े लोग, मालाकार, चर्मकार, चटाई बुनने वाले, झाड़ू बुनने वाले, नाई, बढ़ई, ऐसी विविध अठारह परंपराओं से जुड़े हमारे हस्तशिल्प से जुड़े लोगों के लिए तेरह हजार करोड़ का ये आउटले वाला जो योजना है, उससे न सिर्फ स्किल में, बल्कि साथ साथ उनके व्यवसाय के स्केल को बढ़ाने में भी लाभ इन अठारह परंपरागत व्यवसायों को मिलेगा। मैं प्रधानमंत्री मोदी जी का हम सब कार्यकर्ताओं की ओर से और राष्ट्र के एक सौ चालीस करोड़ नागरिकों की ओर से हार्दिक अभिनंदन करती हूं। ये भी गौरतलब है कि माननीय प्रधानमंत्री जी ने आज देश की राजधानी में विश्व स्तरीय कन्वेंशन सेंटर को राष्ट्र को समर्पित किया। यशोभूमि नाम से इस सेंटर के माध्यम से वैश्विक स्तर की कई आर्थिक और सामाजिक व्यवस्थाओं को बल मिलेगा। भारत के हुनर, भारत के कौशल को प्रतिबिंबित करने का हमारे पास एक स्थल और सामर्थ्य मिलेगा। आज का दिन भारत के सम्मान, भारत के सामर्थ्य और विश्वकर्मा परिवार और समुदाय से जुड़े लोगों के समृद्धि का दिन है। पुनः प्रधानमंत्री जी को बधाई और विश्वकर्मा समुदाय से जुड़े हमारे सभी भाइयों और बहनों का विशेष अभिनंदन तेरह हजार करोड़ की विश्वकर्मा योजना लागू होने के लिए।
मैडम, नए संसद भवन में आज ध्वजारोहण हुआ है। कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो है उस कार्यक्रम में शामिल नहीं हुए। उनका ये कहना है कि हमको निमंत्रण जो है देर से मिला। क्या मंशा नहीं थी या वाकई में निमंत्रण देर से मिला उनको?
मैं आज का दिन अच्छा है
लेकिन संसद लेकिन संसद भवन में।
तो इतना कहना चाहती हूं कि राष्ट्र की संसद राष्ट्र की शान है, हमारे संवैधानिक आस्था का केंद्र बिंदु है। जिस राष्ट्रीय ध्वज को फहराने की आप बात करते हैं, वो ध्वज आजाद भारत में फक्र के साथ हम लहरा सके, इसके लिए कई लोगों ने और विशेषतः हमारे जवानों ने बलिदान दिया है। एक नागरिक होने के नाते आप भी इस बात से सहमत होंगे कि अगर हम में से भी किसी को ये मौका मिले कि हम अपने राष्ट्रीय ध्वज को देश की संसद पर फहराने का मौका प्राप्त कर सकें और उसकी छत्र छाया में मात्र खड़े हो सके, तो ये हर भारतवासी के लिए गर्व का विषय होगा। उस गर्व की अनुभूति कांग्रेस पार्टी क्यों नहीं करती, इसका जवाब गांधी खानदान के पास है, मेरे पास नहीं।
मैम, राहुल गांधी कहते हैं जब भी अडानी पर सवाल उठते हैं तो मोदी जी एक नया डिस्ट्रक्शन ले आते हैं।
मैं संसद में श्री गांधी के खिलाफ उन्हें हराने के बाद अपना वक्तव्य दे चुकी हूं।
आज ट्वीट करके कहा है ये।
आज प्रश्न ये उठता है कि प्रधानमंत्री मोदी ने विश्वकर्मा योजना के अंतर्गत अठारह परंपरागत व्यवसायों से जुड़े बढ़ई, कुम्हार, स्वर्णकार, बुनकर, शिल्पकार, मालाकार इत्यादि विविध परंपरागत व्यवसायों से जुड़े करोड़ों लोगों के।
अनंतनाग की आतंकी मुठभेड़ में सेना के दो सैनिक शहीद हुए, साथ ही jammu kashmir के एक अधिकारी की भी शहादत हुई। जो सेना के शहीद के परिवार कह रहे हैं वो सुन लीजिएगा तो कलेजा कांप जाएगा। मेजर आशीष की मां, जिनके आंसू सूख चुके हैं, उनका कहना है कि उन्होंने तो बेटे को पाल पोस कर इस देश को समर्पित कर दिया था, सौंप दिया था, उसने कुर्बानी दे दी। लेकिन वो आगे कहती हैं कि अगर सरकार ने बुलेट प्रूफ जैकेट दिए होते तो आज सिर्फ मेजर आशीष ही नहीं, बहुत से और बेटे बच जाते। मेजर आशीष अपनी ढाई साल की बेटी के पास कभी नहीं लौटेंगे। jammu kashmir के अधिकारी हुमायूं भट्ट अपने उनतीस दिन के बच्चे का दोबारा से मुंह नहीं देख पाएंगे। जब उनके पिता ने उनको सल्यूट करके विदाई दी तो हर आंख नम थी। लेकिन ऐसे में देश का मुखिया, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी कहां थे और क्या कर रहे थे? नरेंद्र मोदी भाजपा के हेडक्वार्टर में जी ट्वेंटी का जश्न मना रहे थे और उसके बाद वो मध्य प्रदेश में प्रचार कर रहे थे। इस देश के प्रधानमंत्री ने इन सर्वोच्च बलिदानों के लिए एक शब्द संवेदना का, सम्मान का, श्रद्धांजलि का एक शब्द नहीं कहा। वो मोदी जी जो सोशल मीडिया पर कभी रशियन में, कभी फ्रेंच में, कभी स्पेनिश में लिखते हैं, वो मोदी जी जिनको एक क्रिकेटर की उंगली टूट जाने पर उसके प्रति अपनी संवेदना व्यक्त करते हैं, उन्होंने इन इन जांबाजों की शहादत पर एक शब्द नहीं कहा। और अब एक पैटर्न बन चुका है, जांबाज शहीद होते हैं, वो बलिदान देते हैं और देश का प्रधानमंत्री मौन रहता है। ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को पुंछ में पांच जांबाजों की शहादत हुई, मोदी जी ने एक शब्द नहीं कहा। सोलह अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस को पुंछ में चार और जांबाजों की शहादत हुई, मोदी जी कुछ नहीं बोले। पांच अगस्त दो हज़ार बाईस को रजौरी में पांच जांबाजों की शहादत हुई, मोदी जी कुछ नहीं बोले। बीस अप्रैल दो हज़ार तेईस को पुंछ में पांच जांबाजों की शहादत हुई, मोदी जी मौन रहे। पांच मई दो हज़ार तेईस को रजौरी में पांच और जांबाजों की शहादत हुई, मोदी जी ने एक शब्द नहीं बोला। पांच अगस्त को कुलगाम में तीन जांबाजों ने अपने प्राणों की आहुति दी, मोदी जी कुछ नहीं बोले।
उन्नीस अगस्त दो हज़ार तेईस को ट्रक पलट जाने से नौ सैनिक वीरगति को प्राप्त हो गए, मोदी जी ने एक शब्द नहीं बोला। और तेरह सितंबर को सेना के अधिकारी आतंकी मुठभेड़ में शहीद हो गए, मोदी जी ने एक शब्द सांत्वना का, सम्मान का, श्रद्धांजलि का, संवेदना का उनके परिवारों के लिए भी नहीं कहा। यह है आपका राष्ट्रवाद, यह है आपका देश प्रेम, यह है आपका सेना के प्रति समर्पण और सम्मान। ऐसे धर्म निभा रहे हैं आप देश के प्रधानमंत्री होने का। जांबाजों की शहादत पर जो श्रद्धांजलि का एक शब्द न बोले, जांबाजों की शहादत पर जो उनके परिवार के प्रति संवेदना न व्यक्त करे, उस व्यक्ति से क्या आशा की जा सकती है? लानत है।